दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप laptop या computer में android apps को कैसे रन कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों विंडोज सिस्टम में डायरेक्टली android apps को रन करना पॉसिबल नहीं है, तो हम क्या करेंगे, अपने pc में एक एंड्रॉयड एनवायरनमेंट क्रिएट कर देंगे जिससे कि हम अपने pc में android apps को रन कर सके। तो इसके लिए आपको सिंपली किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेना है एंड यहाँ पर आपको टाइप करना है leapdroid download. Leapdroid download type करने के बाद आपको इंटरफेस करना है। सर्च करने के बाद आपको कुछ इस तरह के रिजल्ट्स दिखाई देंगे। तो आपको इस वेबसाइट को ओपन करना है, लीपड्रॉइड फॉर विंडोज डाउनलोड। इस वेबसाइट को ओपन करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और लेटेस्ट वर्जन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको डाउनलोड पर क्लिक करना है। अब इस सॉफ्टवेयर को सेव कर लेंगे। जैसे ही सेव पर क्लिक करेंगे तो ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों विंडोज सिस्टम में android apps को रन करने के लिए आपको इंटरनेट पर बहुत सारे सॉफ्टवेयर मिल जाएंगे, लेकिन ये सॉफ्टवेयर काफ़ी अच्छा सॉफ्टवेयर है और इसकी साइज कम है। दूसरी बात, अगर आपके pc की रैम कम है तो भी आप आसानी से android apps को रन कर पाएंगे। अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप इसे डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको इसे इंस्टॉल करना है। तो इसके लिए आपको इस सॉफ्टवेयर पर राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद आपको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक करना है। इसके बाद ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। इसके बाद कुछ इस तरह की प्रोसेस और होगी। प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, एग्जिस्टिंग का और न्यू का। तो आपको एग्जिस्टिंग पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड फिल करना है। ईमेल आईडी और पासवर्ड फिल करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। एग्रीमेंट का ऑप्शन आएगा तो ओके पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों साइन इन होने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर 6 डॉट पर क्लिक करने से आपको एक एंड्रॉयड सिस्टम देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको प्ले स्टोर मिलेगा, तो इसे ओपन कर लेंगे। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सभी एंड्रॉयड एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगे। आप यहाँ से किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको जिस ऐप को इंस्टॉल करना है उसे आपको यहाँ पर सर्च करना है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको व्हाट्सएप ऐप इंस्टॉल करके दिखाता हूँ, तो मैं व्हाट्सएप सर्च कर देता हूँ। इसके बाद आपको व्हाट्सएप पर क्लिक करना है। अब आपको इंस्टॉल पर क्लिक करना है।
इसके बाद इसकी टर्म्स को एक्सेप्ट कर लेंगे। इसके बाद ये ऐप इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों इंस्टॉल होने के बाद आपको यहाँ पर ओपन करने का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। इसके बाद आपको होम पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप होम स्क्रीन पर देख सकते हैं व्हाट्सएप ऐप आ गया है। तो अब मैं आपको इसे ओपन करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं जिस तरह से मोबाइल में व्हाट्सएप ओपन होता है उसी तरह से व्हाट्सएप ऐप ओपन हो चुका है और आप इसका यूज इजीली कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने laptop या computer में android apps को रन कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।